नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, चाणक्य नीति चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
दोस्तों, इंसान कई तरह के रिश्तों में बंधे होते हैं। इन्हीं में से पति पत्नी का रिश्ता एक ऐसा पवित्र रिश्ता है जो दोनों को एक साथ और उनके परिवारों को भी आपस में जोड़े रखता है। दोस्तों, किसी भी रिश्ते को तभी मजबूत बनाया जा सकता है जब उस रिश्ते में अटूट विश्वास और प्रेम हो। ऐसे में यदि पति और पत्नी के बीच विश्वास की कमी आ जाती है तो उनके रिश्ते में धीरे-धीरे दूरियां आने लगती हैं। दोस्तों, वैसे तो पति और पत्नी एक दूसरे के साथ हर दुख और सुख साझा करते हैं, लेकिन कई बार ऐसी बातें भी होती हैं जो वो एक दूसरे को बताना नहीं चाहते। शायद यही बातें उनके टूटते रिश्ते को बचाकर नहीं रखती। दोस्तों, यदि आप भी शादीशुदा हैं तो अपने जीवन साथी से कुछ भी छिपाकर ना रखें ताकि आपके रिश्ते में किसी गलत फहमी की जगह ना हो। दोस्तों, ये नियम पुरुष और महिला दोनों पर समान रूप से लागू होता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसी चार बातें बताएंगे जो हर शादीशुदा महिला अपने पति से छिपा कर रखती है। नंबर एक, बीते हुए कल की बातें। दोस्तों, हम अपनी ज़िंदगी में भले ही कितने भी आगे क्यों ना बढ़ जाएं, लेकिन अतीत की कुछ यादें ऐसी भी होती हैं जिन्हें हम चाह कर भी भुला नहीं पाते। आज के समय में हर किसी को प्रेम होना आम बात है। ऐसे में बहुत सी महिलाएं अपने पति से अपने पहले प्रेम की बातें छिपा कर रखती हैं और उन्हें अपने दिल में ही दबाकर रखना चाहती हैं। दोस्तों, इसके पीछे कारण ये है कि वो अतीत की कड़वी यादों को साझा करके अपने आज को खोना नहीं चाहती। नंबर दो, अपनी बीमारी की बातें। दोस्तों, महिला का जीवन सबसे कठिन होता है क्योंकि मासिक धर्म की पीड़ा जैसे कई दुख महिलाएं चुपचाप सहती हैं। दुनिया की अधिकतर महिलाएं अपने पति को अपनी बीमारी के बारे में नहीं बताती। दरअसल वो चाहती हैं कि उनके पति उनकी बीमारी को लेकर किसी भी प्रकार का तनाव ना लें। वो हमेशा सोचती हैं कि वो ठीक हो रही हैं। ऐसे में पति को परेशान करके कोई फायदा नहीं होने वाला। हकीकत में वो अपने पति को तनाव मुक्त रखना चाहती हैं। नंबर तीन, सीक्रेट लव क्रश। दोस्तों, हम सभी इंसान प्रेम के भूखे होते हैं। जहां भी हमें थोड़े प्रेम की उम्मीद होती है वहीं हम खींचे चले जाते हैं। प्रेम में कोई बुराई नहीं है, लेकिन शादी के बाद किसी से प्रेम करना भारतीय समाज में ठीक नहीं माना जाता। इसलिए कोई भी महिला अपने पति को अपने प्रेम के बारे में नहीं बताती। उन्हें हमेशा इस बात का डर रहता है कि कहीं ये बात उनके पति पत्नी के रिश्ते में कोई भी दरार ना लाए। नंबर चार, पैसे छिपाना। दोस्तों, बहुत सी पत्नियां अपने पति से चोरी करके उनसे पैसे बचा कर रखती हैं। इसके पीछे का कारण यह है कि वो भविष्य में आने वाली मुश्किलों के लिए खुद को तैयार रखना चाहती हैं, ताकि आगे चलकर उन्हें पैसों की कमी ना आए और उनके पास हमेशा बैकअप होना चाहिए।
दोस्तों, NTV motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.